हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? होपफुली सब अच्छे होंगे। नाउ आज हम डिस्कस करेंगे कि Chemistry के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम परस्पेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो जिसमें से हमारा पहला क्वेश्चन है, ठोस अवस्था में अणुओं की गतिज ऊर्जा होती है। ऑप्शन ए क्या है, गैस के अणुओं से अधिक। ऑप्शन बी है द्रव्य के अणुओं से अधिक। ऑप्शन सी है गैस के अणुओं के बराबर, और ऑप्शन डी है द्रव्य के अणुओं से कम। तो इसके लिए आपको जानने के लिए जान इस इसका आंसर जानने के लिए आपको यह जानना पड़ेगा कि सॉलिड स्टेट यानी ठोस अवस्था में आपके अणुओं यानी मॉलिक्यूल्स किस तरह से प्लेस्ड रहते हैं। तो आपको यह जानना पड़ेगा कि जो हमारा सॉलिड होता है यानी ठोस अवस्था होता है, उसके अंदर हमारे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं यानी अणुएँ होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा अपने आपस में सट सट के रहती हैं। ठीक है, देख रहे हैं बीच में कुछ भी जगह नहीं रहता, ये इनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स क्या रहता है, बहुत ज़्यादा रहता है। अब अट्रैक्शन फोर्स भाई ज़्यादा है जब, तो क्या होगा, इसके अंदर गतिज ऊर्जा हो पाएगी, ये इधर से यहाँ तो जा नहीं पाएगा क्योंकि आपस में सब बहुत ज़्यादा क्या है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल फोर्स से अट्रैक्ट रहते हैं। इसीलिए इनके अंदर सबसे ज़्यादा कम क्या होता है, गतिज ऊर्जा सबसे कम होता है और अट्रैक्शन फोर्स आपस में सबसे ज़्यादा होता है। यानी कि ये पहला नंबर है, ये उठ के यहाँ नहीं जा पाएगा क्योंकि ये दोनों आपस में काफ़ी ज़्यादा बंधे हुए होते हैं। तो इसलिए इसके लिए आपको देखना पड़ेगा ऑप्शन क्या सही होगा कि ऑप्शन गैस के अणुओं से अधिक, गैस के अणु से तो अधिक गतिज ऊर्जा हो ही नहीं सकता क्योंकि इसके अंदर गतिज ऊर्जा क्या होती है, सबसे कम होती है। तो ऑप्शन बी क्या है, द्रव्य के अणुओं से अधिक, द्रव्य के अणु से भी अधिक नहीं हो सकती, उसके अंदर भी गतिज ऊर्जा ज़्यादा होती है द्रव्य के अंदर ठोस अवस्था के मुकाबले। ऑप्शन सी ये क्या है, गैस के अणुओं के बराबर। अब गैस के अणुओं के बराबर भी नहीं होती इसकी गतिज ऊर्जा, इसकी गतिज ऊर्जा सबसे ज़्यादा कम होती है। ऑप्शन डी है द्रव्य के अणुओं से कम। अब द्रव्य के अणुओं से कम, हाँ तो ये ऑप्शन सही है क्योंकि द्रव्य के अंदर भी क्या होता है, मॉलिक्यूल्स जो अणु होते हैं वो थोड़े बीच में कम अट्रैक्शन होता है, यानी कि उनके बीच में ज़्यादा जगह होता है और वो इधर से उधर अपना मूवमेंट कर पाते हैं सॉलिड स्टेट के मुकाबले यानी ठोस अवस्था के मुकाबले। इसीलिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर टी क्या होगा, करेक्ट होगा। सेकंड क्वेश्चन है, अंतरा अणुक बल अधिक होता है ठोस में, द्रव्य में, गैस में, तीनों में समान। तो अंतरा अणुक बल क्या होता है भाई, अंतरा अणुक बल ये होता है कि जो हमारे अणु होते हैं, ये अणु हो गए हमारे, ठीक है, सॉलिड हो, स्टेट हो, गैस हो, ठीक है, कोई भी। अब इन दो, इन आपस में कितना ज़्यादा अट्रैक्शन फोर्स है इन लोग के, आकर्षण बल कितना है, ठीक है, अट्रैक्शन फोर्स कितना है, वही हमारा क्या होता है, क्या होता है भाई, अंतरा अणुक बल वही होता है। तो आपको मैं बता दूं कि सॉलिड स्टेट में जो हमारा अंतरा अणुक बल होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। क्या होता है, सबसे ज़्यादा होता है, किसमें, सॉलिड में, यानी कि सॉलिड में यानी कि ठोस में। और जो गैस होता है उसके अंदर सबसे कम होता है हमारा क्या, अंतरा अणुक बल गैस में। तो यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए, अंतरा अणुक बल किस में ज़्यादा होता है, अधिक होता है, ऑप्शन ए ठोस में। तो ये क्या हो गया हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस ताप पर द्रव्य का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है उस ताप को कहते हैं। ऑप्शन ए है गलनांक, हिमांक, क्वथनांक, क्रांतिक ताप। तो आपको मैं बता दूं काफ़ी सिंपल है, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि द्रव्य का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है किस ताप पर, तो इसका ऑप्शन होगा क्वथनांक। तो क्वथनांक ही क्या होता है, ऐसा ताप होता है जिस ताप पर द्रव्य का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, करेक्ट होगा, क्वथनांक। ये आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, किसी पदार्थ का ताप बढ़ाने पर उसके अणुओं की ऊर्जा में होगी वृद्धि, कमी, अपरिवर्तित, पहले कमी फिर वृद्धि। तो आपको मैंने पहले और दूसरे क्वेश्चन में बता ही दिया है कि कोई भी पदार्थ हो उसके अंदर जो हमारे अणु होते हैं उनके क्या होते हैं, आपस में ऐसे ऐसे रहते हैं, ठीक है, ऐसे फॉर्म रहते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्ड रहते हैं। इन लोग के बीच में क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स रहता है, सब आपस में बंधे हुए होते हैं, जिसको हम लोग अंतरा अणुक बल भी कहते हैं। तो क्या होगा, जब हम लोग इसको हीट प्रोवाइड करेंगे, जब इसका ताप बढ़ाएंगे, तो क्या होगा, इनके अंदर का जो अट्रैक्शन फोर्स है, जो आकर्षण बल है, वो कम होता जाएगा और जिसके वजह से क्या होंगे, दूर दूर होते जाएंगे। अब दूर दूर होते जाएंगे भाई, तो इनके अंदर क्या होगा, गतिज ऊर्जा क्या होगी, बढ़ेगी। गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, बढ़ेगी। अब गतिज ऊर्जा बढ़ रही है तो क्या हो रहा है, एनर्जी हमारी वृद्धि हो रही है, ठीक है। तो इसीलिए वृद्धि देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए, तो इस वजह से हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ऑप्शन बी इसलिए गलत होगा, अपरिवर्तित, अपरिवर्तित गलत होगा क्योंकि हमारा क्या हो रहा है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है, गतिज ऊर्जा क्या हो रही है, बढ़ रही है गर्म करने के पश्चात। कमी, कमी तो होगी नहीं क्योंकि गर्म करेंगे तो उसके अंदर क्या होगा, गतिज ऊर्जा बढ़ेगी, इसलिए ये भी गलत है। पहले कमी फिर वृद्धि, ये भी गलत है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, करेक्ट होगा। ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ईजी भी है। ये क्या क्वेश्चन बोल रहा है कि 600 ग्राम जल को 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की गणना कीजिए। ऑप्शन ए है 3000 कैलोरी, 30000 कैलोरी, 4000 कैलोरी और डी शून्य। तो इसके लिए आपको एक फार्मूला जानना पड़ेगा कि क्या होता है कि ऊष्मा कितनी ज़रूरत है, कितनी आवश्यक ऊष्मा की क्या ज़रूरत है, उसके लिए एक फार्मूला होता है एम एस डेल्टा टी, ठीक है। अब एम एस डेल्टा टी ये फार्मूला आप याद कर लीजिए, जहाँ पे एम क्या होता है, एम होता है मास, मास मतलब होता है द्रव्यमान, यस क्या होता है, विशिष्ट ऊष्मा, क्या होता है, विशिष्ट, विशिष्ट ऊष्मा, ऊष्मा।
एक मिनट, उष्मा। और ये टी जो होता है ये क्या होता है, चेंज इन टेम्परेचर, ताप में कितना आप बदलाव कर सकते हैं, चेंज इन टी, ठीक है। अब ताप में आप कितना बदलाव कर रहे हैं ये हो जाता है आपका वो फार्मूला, ठीक है, एम एस डेल्टा टी। अब एम कितना दिया हुआ है भाई, एम दिया हुआ है 600 ग्राम, तो 600 गुणे यस मतलब होता है विशिष्ट ऊर्जा, विशिष्ट उष्मा। अब जल की विशिष्ट उष्मा क्या होती है, वन होती है, आपको भी पता है, सबको पता है, ठीक है। मल्टीप्लाई बाई, एक second, multiply by one multiply by T, change in temperature, temperature में ताप में कितना बदलाव हो रहा है, 80 से 30 से क्या हो रहा है, 80 जा रहा है, 30 से 80 जा रहा है। ये क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इजी भी है, इसमें सिंपल का सिंपल सा फार्मूला लगा के आप सॉल्व कर सकते हो। क्वेश्चन क्या है, 600 ग्राम जल को 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की गणना कीजिए, ठीक है। आवश्यक ऊष्मा की हमको यहाँ पे जानकारी प्राप्त करनी है, तो इसके लिए आवश्यक ऊष्मा की गणना के लिए हमारे पास एक फार्मूला होता है, क्या होता है वो, M S delta T. M S delta T, ये फार्मूला आप याद करेंगे, जहाँ भी हमको ऊष्मा की गणना करनी हो वहाँ पे हम इसका प्रयोग करेंगे। जहाँ यम क्या होता है, यम होता है द्रव्यमान, द्रव्यमान मतलब क्या होता है, मास होता है, ठीक है। यस क्या होता है, यस होता है स्पेसिफिक हीट, स्पेसिफिक हीट मतलब होता है भाई विशिष्ट ऊर्जा, स्पेसिफिक हीट, स्पेसिफिक हीट। अब राइटिंग आप थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है तो उसकी आप थोड़ा कंप्रोमाइज़ करिए। टी क्या होता है भाई, टी होता है चेंज इन टेम्परेचर, कितने ताप में बदलाव हो रही है वही क्या होता है हमारा टेम्परेचर, ताप में कितना बदलाव हो रहा है वही होता है हमारा डेल टी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फार्मूला में अगर हम पुट करेंगे तो यहाँ पे द्रव्यमान है 600 ग्राम, तो 600 गुणे स्पेसिफिक हीट यस, यस कितना होता है, जल का स्पेसिफिक हीट होता है वन, ये आप हमेशा ध्यान देंगे, गुणे चेंज इन टेम्परेचर, तापमान कहाँ से कितना बदल रहा है, 30 से 80 हो जा रहा है, तो 30 से 80 हो रहा है यानी 80 माइनस 30, ठीक है, क्योंकि डेल टी क्या होता है, T two minus T one, ठीक है, ये होता है del T, T two minus, यानी पूरा आगे कितना हुआ पहले कितना था वही माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग करेंगे तो 600 गुणे 50, तो आप लोग इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आप लोग छप्पन छः तीस, तीस हज़ार आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अब आप यहाँ पे मैच करोगे कि ऑप्शन कौन सा सही है, तीस तीस तीन हज़ार गलत, चार हज़ार गलत, शून्य गलत, तीस हज़ार ऑप्शन बी, तो इस वजह से हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। होपफुली आपको यह, यह क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म यौगिक को प्रदर्शित करता है? ठीक है, तो इन इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए हमको क्या दिया रहता है, क्वेश्चन में दो दिए रहते हैं, एक मिक्सचर, एक मिश्रण दिया रहता है, एक यौगिक दिया रहता है। तो हम ये सब इसका आंसर ऑप्शंस पर डिपेंडेंट रहता है। तो ऑप्शन ए है शहद प्लस नमक, शहद एवं नमक, दूध एवं पानी, शहद एवं पानी, पानी एवं साबुन। तो शहद एवं नमक का हम लोग देखते हैं तो नमक क्या होता है, N A C L plus शहद। अब हम लोग शहद का जब देखेंगे तो शहद मिश्रण होता है, कैसे, लैक्टोज और बहुत सारे शुगर, पानी, बहुत सारे चीज़ों का मिक्सचर होता है, इसीलिए ये यौगिक नहीं हुआ। तो इसीलिए हमारा ऑप्शन ए क्या होगा, गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन बी पे देखते हैं, दूध एवं पानी, दूध एवं पानी प्लस पानी, पानी हमारा एच टू ओ है, चलो ये तो सही है, लेकिन दूध क्या होता है, हमारा मिश्रण होता है। मिश्रण किस चीज़ का होता है, क्रीम प्लस पानी का मिश्रण होता है, इसीलिए ये हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो हम अपना तीसरा देखते हैं, शहद एवं पानी। अब शहद फिर से आ गया तो ये ऑप्शन पहले ही गलत हो चुका है। ऑप्शन डी देखते हैं, पानी एवं साबुन। पानी हो गया एच टू ओ और हमारा साबुन क्या होता है, सी सत्रह एच पैंतीस C double O minus N A plus N A plus. तो आप लोग देख सकते हो कि ये दोनों क्या होंगे, यौगिक होंगे, इसीलिए हमारा ऑप्शन डी क्या होगा, करेक्ट होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए आपको पहले ऑप्शंस पढ़ना पड़ेगा, उसमें एक मिश्रण दिया होगा और एक युग्म यौगिक होगा, ठीक है। तो उसी ऑप्शंस को देख के आपको डिसाइड करना पड़ेगा। अब आप लोग इसमें देख सकते हो ऑप्शन डी करेक्ट होगा आपका, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से मिश्रण है इस्पात, वायु, चाक, संगमरमर, धोने का सोडा, ग्लूकोज, तूतिया मतलब कॉपर सल्फेट या फिर पीतल, दूध। तो इसके लिए आप पहले देखेंगे कि ऑप्शन नंबर ए चाक, धोने का सोडा, वायु। अब ये तीनों क्या हो सकते हैं, आपस में मिश्रण बना सकते हैं। चाक धोने के सोडा आपस में बना सकते हैं और वायु भी मिल सकता है। तूतिया दूध ये आपस में मिश्रण नहीं बना सकते हैं। ग्लूकोज, दूध, संगमरमर ये भी नहीं मिश्रण बन सकता। पीतल, वायु, इस्पात, दूध ये भी गलत ऑप्शन है, मिश्रण नहीं बन सकता। इसीलिए ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, सही होगा। चाक, धोने का सोडा और वायु आपस में क्या होगा, मिश्रण बन सकता है, इसीलिए ऑप्शन ए क्या है हमारा, करेक्ट हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भूपर पट्टी में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा होता है? ऑप्शन ए है आयरन, ऑप्शन बी है ऑक्सीजन, ऑप्शन सी है सोडियम, ऑप्शन डी है मैग्नीशियम। तो आपको मैं बता दूं, भूपर पट्टी में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला हमारा जो तत्व होता है वो होता है ऑक्सीजन। कितना होता है ये, पैंतालीस परसेंट लगभग लगभग क्या होता है हमारा ऑक्सीजन पाया जाता है भूपर पट्टी में। दूसरे नंबर पे हमारा होता है सिलिकॉन, तीसरे पे होता है हमारा एल्यूमिनियम। सिलिकॉन हमारा कितना होता है, लगभग होता है लगभग होता है सत्ताईस परसेंट और ये हमारा लगभग होता है सात परसेंट। अगर हम वही एटमॉस्फेयर की एटमॉस्फेयर की बात करें तो एटमॉस्फेयर में हमारा सबसे ज़्यादा होता है नाइट्रोजन, सबसे ज़्यादा होता है। तो आप यहाँ पे ढूंढेंगे आपका आंसर कौन सा है, ऑक्सीजन किधर है, ऑप्शन बी। तो इस वजह से हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं क्या है, जल का छिड़काव करने पर किसी बंद कमरे में ताप गिर जाता है क्योंकि, ठीक है, तो कभी भी हम लोग किसी भी यहाँ पे एक कमरा बना लेते हैं, अगर उसके अंदर हम पानी की बूंदें डालते हैं तो क्या होता है, इसके अंदर का टेम्परेचर गिर जाता है। क्यों गिर जाता है, तो आपको मैं बता दूं, जब भी आप पानी डालते हैं किसी भी कमरे में तो जो हमारा जल होता है ये वाष्पीकरण करता है। क्या होता है, वाष्पीकरण होता है। और वाष्पीकरण करने के लिए इस जल की बूंदों को भी एनर्जी चाहिए होती है, उष्मा चाहिए होती है। वो उष्मा कितनी होती है, Q equal to M L V, ठीक है, एम एल वी। एम मतलब क्या होता है, द्रव्यमान, और एल वी क्या है, वाष्पीकरण की गुप्त उष्मा। क्या है, वाष्पीकरण की, वाष्पीकरण की, एक सेकेंड, वाष्पीकरण की गुप्त उष्मा होती है, ठीक है। नो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल का छिड़काव करने पर किसी बंद कमरे का ताप गिर जाता है क्योंकि। अब किसी भी मान लेते हैं कमरा है, इसके अंदर हम जल का छिड़काव कर रहे हैं, ठीक है, ये जल हो गया, इसका छिड़काव कर रहे हैं तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसका तापमान क्यों गिर जाता है। तो आपको बता दूं कि जल का वाष्पीकरण होता है, जब भी हम किसी भी कमरे में छिड़कते हैं तो जल का क्या होता है, वाष्पीकरण होता है। वाष्पीकरण के लिए भी जल का एक अवशोषित ऊष्मा होता है, उसको उतनी एनर्जी चाहिए। एनर्जी कितनी होती है, एम एल वी, ठीक है, यह फार्मूला होता है किसी भी जल को वाष्पीकरण होने के लिए। एम क्या है, द्रव्यमान है, एम क्या है, द्रव्यमान है। एल वी क्या है, एल वी क्या है भाई, एल वी है वाष्पीकरण की, वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा। क्या है, वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा। तो आप ये देख रहे हो कि जो एल वी होता है ये जल का बहुत ज़्यादा होता है। अब भाई इसको कुछ ना कुछ एनर्जी चाहिए जल की बूंदों को, तो जल की बूंदें क्या करती हैं, जो हमारा हीट होता है कमरे में वही वही उष्मा ये अवशोषित कर लेती हैं। जो हमारी जल की बूंदें होती हैं जो कमरे में उष्मा मौजूद होती है उसी का प्रयोग करके वाष्पीकरण करती हैं। तो इसका अब उन लोग को बहुत ज़्यादा चाहिए एनर्जी, क्यों चाहिए, क्योंकि उस ये एलवी जो होता है जल की वाष्पीकरण का वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे ऑप्शन ढूंढेंगे, जल उष्मा कुचालक ये गलत ऑप्शन है, जल की विशिष्ट उष्मा अधिक है ये भी गलत है, जल की वाष्प वाष्पन की गुप्त उष्मा अधिक है ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, और डी ऑप्शन भी आपका गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन सी क्या है आपका, करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खौलते पानी की अपेक्षा भाप में आ अधिक नेक्स्ट क्वेश्चन है, खौलते पानी की अपेक्षा भाप से हाथ अधिक जलते हैं क्योंकि भाप में ऑप्शन ए है स्थिति स्थितिज ऊर्जा अधिक होती है, गतिज ऊर्जा अधिक होती है, गुप्त ऊष्मा के कारण अधिक ऊर्जा ऊष्मा होती है और भाप का तापक्रम खौलते जल के तापक्रम से अधिक होता है। तो इसका ऑप्शन क्या करेक्ट होगा? आपको मैं बता दूं कि जो हमारा भाप होता है उसमें क्या होता है, गुप्त गुप्त ऊष्मा के कारण अधिक ऊष्मा होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, खौलते पानी की अपेक्षा भाप से हाथ अधिक जलते हैं क्योंकि भाप में ऑप्शन ए है स्थितिज ऊर्जा अधिक होती है, ऑप्शन बी गतिज ऊर्जा अधिक होती है, ऑप्शन सी गुप्त ऊष्मा के कारण अधिक ऊष्मा होती है और ऑप्शन डी है भाप का तापक्रम खौलते जल के तापक्रम से अधिक होता है। तो आपको मैं बता दूं जो हमारा भाप होता है उसके अंदर जो गुप्त ऊष्मा होती है ना वो पानी खौलते पानी से ज़्यादा होती है, गुप्त गुप्त ऊष्मा भाप में। तो इसीलिए गुप्त ऊष्मा के कारण हमारा क्या होता है, अधिक ऊष्मा होता है। तो इसमें हम ढूंढते हैं तो स्थितिज ऊर्जा ये गलत ऑप्शन, गतिज ऊर्जा ये भी गलत, गुप्त ऊष्मा के कारण अधिक ऊष्मा होती है ये ऑप्शन आपका सही होगा। ऑप्शन डी भाप के तापक्रम खौलते जल के तापक्रम से अधिक होता है ये अभी आपका गलत होगा। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा आपका सही होगा, ठीक है।